मुरादाबाद मौनसुन की पहली बारिश के बाद कुछ गाउं की हालात बद से बत्तर हो गई है जहां जंजेवन पूरी तरीके से बादित हो गया है हम बात कर रहे हैं मुरादाबाद के कट घर थानाश्षेत्र के ग्राम कॉड की तस्वीरों में देख सकते हैं कि किस तरह से यहां पर पहली बरसात के बाद गंदगी का अमबार लग गया है और मुख्य रास्ते पर कीचड़ ही कीचड़ नजर आ रही है ग्रामिनों का कहना है कि कुछ महीने से यहां पर जल निगम द्वारा पाइपलाइन डाली गई थी उ जिसके चलते आने जाने वाले लोगों को काफी परिशानियों का सामना करना पर रहा है ग्राम प्रधान मुहमद असलम द्वारा भी ग्राम में ध्यान नहीं दिया जा रहा है साफसफाई खस्ता हाल है गंदगी का अमबार है ग्रामिनों का कहना है कि ग्राम प्रधान द्व का भी खत्रा मंट्रा रहा है अब देखना यह होगा कि ग्राम गोट की हालत कब ठीक हो पाती है और ग्राम प्रधान लोगों की समस्यां को कब दूर करते हैं यह तो वक्त ही बताएगा इस समय यह परिशानी है कि अभी यहां पर यहां पर यहां पर जादा गारा हो गया है लेकिन कोई बाहन है जाता तो फज जाता यहां पर बहुत जादा परिशानी है यह इना पूरे गाउं में दभी हुए यह पैबलेंड लेकिन में रास्ता जो है यह इशी के रास्ते से ज्यादे दिक्क्त है लोगों को और यह घरों में भी पानी आया ता तो इसकी शिकारत कभी परदान ने पर दान से नहीं करी आप सुरू रोट जिससे कई वार करी ले यह इस दिन से टंकी वाले खोट के लें टंकी लागे जब से गारे घरा तमाम में रोटे गाउं का सबस्यादा में रास्ता यही है सब जितने भी गाउं के सदे से रहने वाले सब को बहुत परेशानी पढ़ लेंगे बरसात से गरिस है फिर्वाला का पानी है वह सब मैरो से बचल के लागोर के लिस स्कूल जा रहे हैं और खोरेंगे नवरो, पर्दहान के नथे तो करेंगे वह कर जबूदा कि अंगेड़वाला आट्र। बस यह यह जो है इतनी दिक्कत है बहुत ज्यादा क्या चाहते हैं आप लोग हम यह चाहते हैं कि इसका जो सुधार हो जाए मैं रोड है जिसमें कि आने जाने वाले को किसी को भी कोई परेशानी नहों आप देखो यह गाड़ी खड़ी है अभी अभी मैं बिल्कुल फस गई